हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बैंगन के पौधे के कायाकल्प के बारे में। उसमें हम समझेंगे कि हमें बैंगन के पौधे का कायाकल्प क्यों करना चाहिए और बैंगन के पौधे के कायाकल्प करने से हमें क्या फ़ायदे मिलने वाले हैं। साथ में हम देखेंगे कि बैंगन के पौधे का कायाकल्प हमें किस तरह करना चाहिए, कौन-कौन से स्टेप फॉलो करने चाहिए ताकि हमारा पौधा फिर से उपजाऊ बन जाए। तो ये सारी माहिती मैं आपको आज इस वीडियो के माध्यम से साझा करने जा रहा हूँ। तो पूरी माहिती पाने के लिए जुड़े रहिएगा वीडियो के अंत तक। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, ये जो है हमारे बैंगन के पौधे हैं और उसमें आप देख सकते हो कि अभी फल तो काफ़ी लग रहे हैं, पर उसकी साइज़ धीरे-धीरे छोटी होती जा रही है। और यही रीज़न है कि हमें बैंगन के पौधे का कायाकल्प का सोचना चाहिए। इसमें यह होता है, हम जब बैंगन के पौधे को हम लगाते हैं तो शुरुआती अवस्था में वो बहुत अच्छे फल देता है, पर जैसे जैसे समय जाता जाता है तो उसकी जो जड़ों की सिस्टम है, जो उसकी खुराक बनाती है, वो काफ़ी सारी खुराक उसमें से पौधे की डालियों को मेंटेन करने में चली जाती है। इसकी वजह से जो फलों को खुराक मिलनी चाहिए वो धीरे-धीरे कम होती जाती है। और इसी वजह से हमारे जो बैंगन के पौधे में जो फल है वो जैसे बैंगन का पौधे की उम्र बढ़ती जाती है या उसकी साइज़ बढ़ती जाती है, फल छोटे होते जाते हैं और उसकी गुणवत्ता भी कम होती जाती है। यदि हम इसी पौधे को काट के छोटा कर दे तो फिर से वो सारी एनर्जी जो है जड़ों के द्वारा जो खुराक के रूप में मिलती है वो जो नए फल बनेंगे उसमें जाएगी और फलों की गुणवत्ता भी सुधार होगी। इसके साथ ही हमें कुछ और भी फायदे मिलते हैं, क्योंकि जब हम इसके कायाकल्प के लिए बैंगन के पौधे की कटाई करते हैं तो जो बैंगन के पौधे पर जो पुराने पत्ते हैं जिसमें या तो कीट लग गए होते हैं या रोग आया हुआ होता है, जैसे यहाँ पे ये कुछ सफ़ेद मक्खी का असर दिख रहा है, ये जो रोग आया हुआ है या न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी है, वो सारी कटिंग के साथ बाहर निकल जाती है। यानी हमारा पौधे का जो है वो फिर से स्वस्थ हो जाता है और इससे भी हमारे गुणवत्ता पर काफ़ी असर आता है। इसके अलावा एक और फ़ायदा है कि जब हम नया पौधा शुरू करते हैं तो नया पौधा जब हम बीज से शुरू करते हैं तो उसको स्थापित होने में और नया फल देने में करीब दो से ढाई महीना लग जाता है। इसके सामने यदि हम उसका कायाकल्प करके उसको पुनर्जीवित कर दे तो यही जो फल धारणा है वो पंद्रह से बीस दिन में हो जाती है। तो हमें नई सीज़न में बहुत ही जल्दी नए फल मिलना शुरू हो सकते हैं और बैंगन के पौधे को हम इस तरह करीब दो साल तक चला सकते हैं। तो ये तो हुई हमारे बैंगन के पौधे को कायाकल्प करने से होने वाले फ़ायदे की बात। तो आइए अब देखते हैं इस बैंगन के पौधे को हमें कायाकल्प करने के लिए क्या करना होगा। सो सबसे पहले इन पौधे के कायाकल्प करने के लिए हमें ये जो हमारे पौधे हैं इसमें पानी खींच लेना पड़ेगा। इससे क्या होगा कि जो पौधा है अपनी ज़्यादातर एनर्जी वापस रूट के अंदर भेज देगा और करीब जब उसके 70 से 80 परसेंट बड़े पत्ते गिर जाए उस समय हमें इसका कटिंग करना चाहिए। सो पानी खींचना वो सबसे पहला प्रोसेस होगा। जब पानी खींचने के बाद पत्ते गिर जाते हैं उसके बाद हमें क्या करना होगा, उसमें पानी को 15 दिन के बाद करीब फिर से शुरू करना होगा। इससे इसकी ऊपर वाली ग्रोथ फिर से शुरू होना शुरू हो जाएगी और इसके बाद हमें इस पौधे को नीचे से करीब छः से आठ आंखें रख के काट देना है, जिससे से नई फुटान आएगी और उसी फुटानों में से हम तीन या चार चारों बाजू बढ़ती हुई डालियों को बचा के रख लेंगे। तो जैसे ये पौधा है हमारा, इसमें यहाँ से नीचे से गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आंखें रख के मैं इस पौधे को यहाँ से काट लेता हूँ। आप इसमें देख सकते हैं कि ये एक ऑलरेडी ब्रांच बड़ी फूटी हुई है और इसके अलावा हम दो या तीन फुट और रखेंगे जिसकी, जिसमें से हमें नई हेल्दी ग्रोथ मिलेगी और जिस पर हमारी फ्रूट सेटिंग होगी। अभी इस पौधे में हमें फिर से हम प्रूनिंग करके उसका स्ट्रक्चर डेवलप कर सकते हैं और यदि आपको प्रूनिंग कैसे करना है उसकी माहिती चाहिए तो मैं ऊपर लिंक पे जो रखूँगा उस पर जाके आप देख सकते हैं कि बैंगन के पौधे की प्रूनिंग किस तरह करनी चाहिए ताकि हमें ज़्यादा फ्रूटिंग मिले। पर अभी के लिए हम इतना करेंगे और इसके बाद इस गमले की या आपके ज़मीन के अंदर जो भी है उसकी सफाई करेंगे, उसमें खाद वगैरह डाल के इसको अभी रेगुलर पानी देंगे ताकि हमें नया फल जल्दी से जल्दी मिले। तो दोस्तों इस तरह आप भी अपने बैंगन के पौधे का रिजनरेशन करके फिर से 15 से 20 दिन में नए बैंगन अच्छी क्वालिटी के पा सकते हैं। तो आपको ये तरीका कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा और आपको ये तरीका यदि पसंद आया हो तो मुझे लाइक का बटन ज़रूर दबा के दीजिएगा और अपने प्लांट के लिए रीजनरेशन का प्लानिंग कर लीजिए। अभी मई का गर्मी का महीना है, बहुत ही अच्छा टाइम है और आपको बारिश के सीज़न की शुरुआत के साथ नए बैंगन इसमें मिलना शुरू हो जाएगा, जिसकी अपडेट मैं आपको आने वाले समय में एक वीडियो के माध्यम से दूंगा। पर तब तक आप अपनी तैयारी कर लीजिए। Happy growing.